दाबलेस की पापिलर शोर साथ यसाथ शो मेंगा प्रिडूसर गुल खान के अब तक कि बेस्ट शोस में गिने जाते शो में से एक इश्वबाद यूद रुस्टें टॉन्स के साथ कहानी आगे पड़ाता ही रहता है और इसके साथ ये कहानी में कहीं तरह की मोड भी आते रहते हैं लेगन अब भई कल के एपिसोड के अंदर कुछ ऐसा था कि दर्शक अभी तक समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिर क्या हुआ था उस सीन के अंदर और उस सीन के अंदर का मीनिंग क्या था? क्योंकि शोग के अंदर अगर आपने वाकरी ध्यान दिया हो तो सीरल इशक बास के अंदर सीच के मूँ से इतना गलत सुनकर शिवाय बाइक लेकर निकल पड़ता है गुसे में इसके बाद पिंकी डर जाती है बहुत ही जाता और इसके साथ ही फोन लगाती है कि लड़की को और कहती है कि सिर्फ वही है चो शिवाय को रोक सकती है साथ साथ ये भी कहती है पिंकी कि इस बार वो लड़की कम से कम पिंकी की बातों का अपनान रख ले और इस Scene के तुरंध बाद दिखाया जाता हे अनिका को जिसके बाद अनिका कहती है कि वो समझ गई है और टिंशन में आ जाती है और भाई इस Scene के बाद तो घर सब सही समझ रहे थे कि जरूरए आनिका ही जाने वारी है शिवाये के पार लेकिन कहानी तब पर अलट जाती है और जब रागिनी पहुंच जारी है श्रिवाय के पाथ और वाकरी ताजब की बात है कि क्या आनिका कोही किया था पिंकी ने फोन और किया था तो भला रागिनी कैसे पहुंच गई वहाँ और अगर रागनी को ही फोन किया था तो पिंकी ने ये क्यों कहा कि इस बार रागनी उसकी बात का मान रख ले विलकाईव, कन्फूजन तो बहुत है, लेकिन इसके साथ दी क्या कन्फूजन और इस कन्फूजन का सिल्यूशन क्या है इस बात का जवाब हम जल्द ही लिखर लोटेंगे आपके लिए तब तक के लिए बनी रही है हमारे साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चानल टॉप न्यूज जेस्ट फ़िए जहां आपको मिले की शुबास से जुड़ी हर लेटेस्ट अप्टीट टॉप न्यूज से आज था की डिपोप्ट